नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज की ताजा खबर में। पुलवामा एनकाउंटर की इनसाइड स्टोरी में कैसे मारा गया hizbul का टॉप कमांडर रियाज नाइकू। गणित के टीचर से आतंकी बने रियाज अहमद नाइकू ने पुलिस अफसरों के परिवार के लोगों का अपहरण और आतंकी के मरने पर बंदूकों से सलामी देने का चलन शुरू किया था। बताया जा रहा है कि नाइकू अपने बीमार मां को देखने आया था। इसी दौरान उसके घर पहुंचने की सूचना पुलिस को मिली। सेना इस मामले में कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी, इसलिए मारे जाने के बाद भी रियाज की पहचान को लेकर पूरी आश्वस्त होना चाहते थे, इसलिए साढ़े पाँच घंटे तक उसके पहचान करने में लगाए गए। सबसे पहले उसके शरीर के निशानों को देखा गया, फिर पुलिस ने, उसके बाद सीआरपीएफ ने, फिर सेना ने, उसके बाद आईबी ने और अंत में स्थानीय लोगों से उसकी पहचान कराई गई। उसके बाद रियाज के मारे जाने की सूचना बाहर आई। सेना ने मकान को मंगलवार ही घेर लिया था, लेकिन कोई फायरिंग नहीं हुई। सेना को उसके भाग जाने का अंदेशा हुआ। कुछ खुफिया लोगों ने उसके मकान से बनी सुरंगों के रास्ते भागने की बात कही तो सेना ने जेसीबी मंगवाई। इलाके के आसपास खेतों और रेलवे ट्रैक की खुदाई की गई। यहाँ जमीन के भीतर सुरंगें ढूंढी गई। देर रात सेना ने सर्च ऑपरेशन रोक दिया, लेकिन इलाके से घेराबंदी नहीं हटाई गई। आखिर नायकू को जब एहसास हुआ कि वह अब बचकर नहीं भाग सकता तो उसने सुबह लगभग 9 बजे फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग होने के बाद सेना ने जो जवाबी फायरिंग की और फिर एनकाउंटर शुरू हो गया। आखिर दोपहर को नायकू मारा गया। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।